दोस्तों, हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक रहेगा Ode on a Grecian Urn. दोस्तों, ओड का मतलब होता है किसी विषय से संबंधित गीत और ग्रेसियन अर्न का मतलब हुआ ग्रीस का एक कलश। दोस्तों, इस पोएम को लिखा है एक influential English poet John Keats ने। जॉन कीट्स ने इसको लिखा था 1819 में। दोस्तों, ये एक कॉम्प्लेक्स और मिस्टीरियस पोएम है। इस पोएम में जॉन कीट्स एक कलश को देखते हैं जिसको बहुत सारे चित्रों से सजाया गया था, जिसमें एंशिएंट ग्रीस के रूरल लाइफ को भी दिखाया गया है। इस कलश को देखकर जॉन कीट्स के मन में काफी ज्यादा जिज्ञासा उठती है। उनको ऐसा लगता है जैसे इस कलश में बहुत सारे क्वेश्चन छुपे हुए हैं। दोस्तों, ये पोएम थोड़ी सी बड़ी है, इसलिए मैं इसे लाइन बाय लाइन डिस्कस नहीं करूंगा, बल्कि मैं इसकी समरी आपको समझा रहा हूँ। मैं कोशिश करूंगा कि इसकी समरी मैं आपको अच्छे से समझा सकूं, ताकि जब आप इसको लाइन बाय लाइन पढ़ें तो आपको यह पोएम अच्छे से समझ आ जाए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, ग्रेसियन अर्न को देखकर जॉन कीट्स कहते हैं कि ऐसा लगता है मानो इस कलश में अतीत के बहुत सारे राज छुपे हुए हैं, लेकिन ये कलश एकदम शांत है क्योंकि इसमें जो चित्र बनाए गए हैं वो बोल नहीं सकते। हमारे पोइट जॉन कीट्स बहुत ही शांति से इस कलश में बनाए गए हिस्टोरिकल इमेजेस को देखते हैं। कलश में बनाए गए उन चित्रों में बिल्कुल खो से जाते हैं और वो खुद से क्वेश्चन करते हैं कि आखिर ये चित्र क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि इस चित्र में एंशिएंट ग्रीस की बहुत सारी चीज़ें दिखाई गई थी, जैसे कि वहाँ के ह्यूमंस, गॉड्स। इस कलश में कुछ स्पेसिफिक मेल कैरेक्टर्स को दिखाया गया है। इसके अलावा इसके अलावा इस कलश में कुछ ऐसी औरतें भी दिखाई गई हैं जो लेस इंटरेस्टेड हैं, यानी कि अपनी अनिच्छा प्रकट कर रही हैं। इसके बाद पोइट कहते हैं कि इस कलश में कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं दिखाई पड़ रहा है, लेकिन इस चित्र को देखकर ऐसा लग रहा है मानो कोई उत्साह का माहौल हो। लेकिन अगले ही पल हमारे पोइट उस कलश में एक म्यूजिक की बात करते हैं। वो कहते हैं कि इसमें कोई ना कोई धुन तो जरूर है, लेकिन हम उसको सुन नहीं सकते। वो इस म्यूजिक की तारीफ करते हुए कहते हैं, हम इस म्यूजिक को इसलिए नहीं सुन सकते क्योंकि ये एक कलश पर अंकित है। इसके बाद हमारे पोइट इसमें बांसुरी की धुन की बात करते हैं। वो देखते हैं कि एक यंग पाइपर यानी कि बांसुरी बजाने वाला किसी पेड़ के नीचे बैठकर बांसुरी बजा रहा है। वो कहते हैं कि ये बांसुरी बजाने वाला सदैव इसी तरह से बांसुरी बजाता रहेगा, क्योंकि वो भी इस कलश पर हमेशा के लिए फ्रीज हो चुका है अपनी इसी अवस्था में, क्योंकि चित्र गति नहीं कर सकते, इसलिए वो हमेशा इसी अवस्था में हमेशा हमेशा के लिए बांसुरी बजाता रहेगा। इसके अलावा वो जिस पेड़ के नीचे बैठकर बांसुरी बजा रहा है उसके पत्ते कभी नहीं मुरझाएंगे, क्योंकि ये पेड़ भी एक तरह का चित्र है और वो अपनी अवस्था कभी नहीं बदलेगा, वो हमेशा हमेशा के लिए इसी अवस्था में रहेगा। इसके बाद दोस्तों हमारे पोइट फोकस करते हैं दो यंग लवर्स के ऊपर। ये दोनों लवर्स एक दूसरे को किस करने वाले हैं, लेकिन इनके लिप्स आपस में कभी मिल नहीं सकते क्योंकि चित्र गति नहीं करते, इसलिए इन दोनों का भी किस हमेशा हमेशा के लिए अधूरा ही रहेगा। दोस्तों, दो लवर्स में किस ना होने की बात पर हमारे पोइट जॉन कीट्स अपना एक पॉजिटिव व्यू रखते हैं। वो उन दोनों लवर्स से कहते हैं कि उन्हें अपसेट होने की ज़रूरत नहीं है कि उन दोनों का किस कभी नहीं हो सकेगा। ऐसा ना होने पर प्रेमिका के पुरुष प्रेमी का प्यार हमेशा उसके लिए बना रहेगा। पुरुष प्रेमी हमेशा अपनी प्रेमिका को प्यार करेगा, वहीं स्त्री प्रेमिका भी हमेशा अपने पुरुष प्रेमी को प्यार करेगी और उसकी खूबसूरती हमेशा बरकरार रहेगी। इसके बाद दोस्तों राइटर उस कलश में बने बाकी पेड़ों की तरफ देखते हैं। इस कलश में बनाए गए सभी पेड़ पौधे अपने बाकी शाखाओं से काफी ज्यादा खुश हैं और एक दूसरे से मजबूती से जुड़े हुए हैं। उनको इस बात की खुशी है कि उनके पत्ते कभी नहीं मुरझाएंगे, यानी कि वो सभी एक दूसरे से कभी अलग नहीं होंगे और उन्हें स्प्रिंग में एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ना पड़ेगा। इसके बाद हमारे पोइट दोबारा से उस बांसुरी बजाने वाले को देखते हैं जो बिना थके और बिना रुके लगातार बांसुरी बजा रहा है। पोइट कहते हैं कि बांसुरी बजाने वाला इसी तरह से नए नए धुन हमेशा बजाता रहेगा। ये चीज़ देखकर हमारे पोइट हैप्पीनेस और लव को फील करते हैं। वो कहते हैं कि इस कलश पर बनाए गए सारे चित्र हमेशा खुश रहेंगे क्योंकि वो कभी बूढ़े नहीं होंगे, वो हमेशा इसी तरह से यंग रहेंगे। जो इंसानों की दुनिया है और एक दुनिया जो इस कलश में दिखाई गई है, वो दोनों बहुत अलग हैं। इंसानों के द्वारा इस बनाई गई दुनिया में लोग कभी न कभी किसी न किसी समस्या से हमेशा तंग रहेंगे, लेकिन ये दुनिया जो कलश में दिख रही है वो हमेशा इन दुविधाओं और समस्याओं से दूर रहेंगे। इसके बाद दोस्तों हमारे पोइट का ध्यान कलश पे बनाए गए किसी दूसरे सीन की तरफ जाता है। ये चित्र देखकर उनको लगता है कि ये जैसे किसी रीति रिवाज से भरा हुआ चित्र हो। इस चित्र में एक प्रीस्ट किसी गाय को ले जा रहा है। ये गाय आसमान की तरफ देख रही है। वो परंपरागत सिल्क के कपड़े पहने हुए है, साथ ही उसके शरीर पर फूलों का बिस्तर है। इस इमेज को देखकर हमारे पोइट आश्चर्यचकित हो जाते हैं। वो सोचते हैं कि आखिर इस तरह के रीति रिवाज कहाँ से आए होंगे। इसका जवाब हमारे पोइट को इस कलश में नहीं मिलता। कलश में सभी पेड़ पौधे, पहाड़, नदियाँ सभी फ्रीज हैं, यानी कि एक शांत अवस्था में मौजूद हैं और इस चित्र में उनको ऐसा कोई नहीं दिखाई पड़ रहा है जो उनका जवाब दे सके। इसी तरह से दोस्तों हमारे पोइट बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं इस कलश में और उन चीज़ों को बहुत ही करीब से महसूस करते हैं। थोड़ी सी मोहलत लेने के बाद वो महसूस करते हैं कि जब इस दुनिया में सभी लोग समाप्त हो जाएंगे, यानी सबकी मौत हो जाएगी, कोई यहाँ पर नहीं बचेगा, तब भी ये कलश रहेगा। लोग इस कलश को देखकर चिंतन कर सकेंगे और इंसानी दुनिया की उन तमाम कठिनाइयों को जान सकेंगे। इस कलश की सुंदरता और सच्चाई हमेशा इसी तरह से बरकरार रहेगी और इस कलश के जरिए इस दुनिया की सच्चाई को वही जान सकेगा जो इसको जानना चाहेगा।